दोस्तों, अब मैं आता हूँ आज के मुख्य विषय पर, और वह है हम लोग पावर ऑफ Elimination पर बात कर रहे थे, और उसके तहत मैंने एक बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु की शुरुआत की है, और वह है पढ़ने का ढंग। जब तक आप अपने पढ़ने के ढंग को ठीक नहीं करेंगे, मान करके चलिए कि पावर ऑफ Elimination नहीं आ सकेगा। अब आपको लग रहा होगा कि पढ़ने के ढंग कहने का क्या मतलब है। देखिए, जो टीचर होता है, मुझे ऐसा लगता है कि उसका जो काम होता है वो समझाना होता है, पढ़ाना नहीं होता। बचपन में आपने कविताएँ पढ़ी होंगी, आपके कोर्स में हिंदी साहित्य के तहत कविताएँ होती ही होती हैं, होती हैं, याद कीजिए, कविताएँ थी। तो कविताओं पर जो परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते थे उसकी पहली लाइन होती थी, निम्न का संदर्भ सहित व्याख्या करें, संदर्भ सहित व्याख्या करें, है ना। अब एक पोएट्री है, ठीक है, पोएट्री भाषा के स्तर पर आपको समझ में आ रही है, आप उसका प्रोज में अनुवाद भी कर देंगे, बता देंगे कि इसका प्रोज क्या होगा, लेकिन क्या वही पोएट्री है? तो संदर्भ सहित व्याख्या की बात क्यों की जाती है? यहाँ तक कि प्रोज में भी आते हैं इसी तरह के प्रश्न। आपको कोई भी गद्यांश दे दिया जाता है और फिर कहा जाता है कि इसका संदर्भ व्याख्या करें। तो ये जो व्याख्या मांगी जा रही है आपसे, चाहे प्रोज हो या पोएट्री की हो, ये क्या है? डेफिनेटली प्रोज की व्याख्या थोड़ी सरल होती है, लेकिन पोएट्री की व्याख्या सरल नहीं होती है, क्योंकि पोएट्री में लेयर्स होते हैं। कहा कुछ जाता है लेकिन अर्थ बिल्कुल अलग ही निकलता है। प्रोज में उतनी संभावना नहीं होती, पोएट्री में जो गहराई होती है प्रोज में उतनी गहराई नहीं होती। तो अब टीचर क्या करता है? टीचर आपको जो कविता है उसका प्रोज में अनुवाद करके नहीं बताता है, वो ये बताता है कि ये जो कविता कही गई है ये किस कॉन्टेक्स्ट में कही गई है, किसने लिखा इसे, किस संदर्भ में यहाँ हम इस कविता को व्याख्यायित कर सकते हैं, क्योंकि जब तक आप संदर्भ नहीं बताएँगे वो कविता समझ में नहीं आएगी। परिस्थितियाँ तो बतानी पड़ेंगी तभी आपको वो कविता समझ में आएगी। अगर आप मेरी इस बात से एग्री करते हैं दोस्तों, तो मुझे लगता है कि सिविल सर्विस एग्जामिनेशन में जो पढ़ाए जाने का तरीका होना चाहिए, या आप अपनी तरफ से ही तैयारी कर रहे हैं तो अपनी तरफ से ही पढ़ने का जो आपका तरीका होना चाहिए वो इसी पोएट्री फॉर्मेट में होना चाहिए। इसका मतलब यह हुआ कि वहाँ लिखा तो कुछ गया है, लेकिन जो नहीं लिखा गया है वो लिखे गए से कई गुना ज्यादा है। इसे ही कहा जाता है बिटवीन द लाइंस। मुझसे अक्सर स्टूडेंट ईमेल के जरिए पूछते हैं कि सर ये बिटवीन द लाइंस क्या होता है। आप दो लाइनों के बीच में देखिए, एक किताब उठाइए, उसका पेज खोलिए, एक लाइन और इसके बाद दूसरी लाइन, इन दोनों लाइन के बीच में खाली जगह है, वहाँ कुछ नहीं लिखा गया है और सबसे ज्यादा वहीं लिखा गया है, जिसके, जिसे हम कहते हैं अनसेड सेड, जो नहीं कहा गया है लेकिन वो कहने से भी ज्यादा है, अनरिटन रिटन, जो नहीं लिखा गया है लेकिन वो वहाँ है।
उसे क्या पकड़ने की क्षमता आप में है? है, बहुत अच्छी बात है। आप मान करके चलिए कि अगर आप उसे पकड़ पा रहे हैं तो बिल्कुल सिविल सर्विस एग्जामिनेशन में जिस तरीके से पढ़ाई की जानी चाहिए उस तरह से आप पढ़ाई कर रहे हैं। या एक टीचर के रूप में अगर कोई आपको पढ़ा रहा है तो आपको उस तरीके से पढ़ा रहा है या नहीं पढ़ा रहा है। ये किताबों के अक्षरों को केवल बोल करके बता देना नहीं है, ऑडियो फॉर्म में प्रोवाइड कर देना पढ़ाना नहीं है, कम से कम सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के लिए। तो दोस्तों ये सबसे बड़ा चैलेंज है। अब आप देखिए होता क्या है कि जब आप कोई लेक्चर सुन रहे होते हैं और कोई टीचर आपको पढ़ा रहा है तो पढ़ाते समय वो कितनी सारी बातें लेकर के आता है, और वो जो बातें लेकर के आ रहा है उसका संबंध सीधे सीधे इस विषय से नहीं है, वो केवल अपनी बात को समझाने के लिए वो पता नहीं कहां कहां से क्या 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 लेकर के आ रहा है। उसमें दुनिया भर के दूसरे दूसरे विषय शामिल होते चले जा रहे हैं, उदाहरण शामिल होते चले जा रहे हैं, कविताएं शामिल होती चली जा रही हैं, जोक शामिल होते चले जा रहे हैं, पता नहीं क्या क्या चीजें आ रही हैं, क्योंकि उसका पर्पस सिर्फ ये है कि वह आप तक अपनी बात पहुंचा सके और वह बात पहुंचा सके जो किताबों में है। जब हम इस तरीके से पढ़ते हैं तो एनरिच होते चले जाते हैं, मतलब समृद्ध होते चले जाते हैं। मान लीजिए कि आप सिर्फ ज्योग्राफी ही पढ़ रहे हैं एक समय में, तो सिर्फ ज्योग्राफी नहीं है, पता नहीं उस ज्योग्राफी को समझाने के लिए वो कहां कहां से उदाहरण लेकर के आएंगे। कभी उसमें इतिहास शामिल हो जाएगा, तो कभी पता लगा संस्कृति शामिल हो गई, तो पता लगा कि कभी पॉलिटिकल साइंस आ गया, तो फिजिक्स तो आता ही आता है, तो पता नहीं कहां कहां की चीजें ला करके वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए ये पूरे के पूरे ग्लोब पर जो रेखाएं खींची गई, कर्क रेखा, मकर रेखा, इसका क्या मतलब है और इसके आधार पर कैसे आप दुनिया के क्लाइमेट का पता लगा सकते हैं। मतलब वो आपको एक मास्टर की प्रोवाइड कर रहा है, शायद ये शब्द ज्यादा अच्छा होगा, एक मास्टर की प्रोवाइड कर रहा है, एक ऐसी कुंजी आपके दिमाग के हाथों को थमा रहा है जिसके जरिए आप बहुत सारे विषयों के ताले खोल सकेंगे। और जो प्री एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चंस दिए जाते हैं उसमें लगभग लगभग मोर देन 50% क्वेश्चंस, मुझे ऐसा लगता है, या ऑलमोस्ट 50, 40 टू 50% कह लीजिए, क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनके तालों को खोलने की जरूरत होती है। बिना तालों को खोले आप सही उत्तर तक पहुंच पाएंगे, इसमें मुझे बहुत संदेह लगता है। और यदि पहुंच भी जाएंगे तो पहुंचने में आपका इतना समय उसमें लग चुका होगा, क्योंकि आपके पास चाबी नहीं है। अगर चाबी नहीं है तो ताले को तोड़ना पड़ेगा। चाबी से तो दो सेकंड में वो ताला खुल सकता था, लेकिन जब तोड़ेंगे तो दो मिनट उसमें लग जाएंगे। तो पता लगा कि बाकी तालों को तोड़ने के लिए, खोलने के लिए आपके पास वक्त ही नहीं बचा। यही तो चैलेंज है। तो जो रियल प्रिपरेशन होती है वो देखिए इस तरह से कि आप ढेर सारे विषयों को एक साथ लेकर के एक विषय की तैयारी कर रहे होते हैं। इसे ही मैं कहता हूं इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच।
आप कभी कौन बनेगा करोड़पति को देखिए और थोड़ा ध्यान से देखिए, इत्मीनान से देखिए और उनके प्रश्नों को जांचने की कोशिश कीजिए जो लगभग लगभग तीन लाख बीस हजार से ऊपर पहुँच चुके हैं, क्योंकि इसके बाद से थोड़े से क्वेश्चंस थोड़े थोड़े से स्तरीय होने शुरू होते हैं। मतलब आप उसे सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के पैरेलल देख देख सकते हैं, मान सकते हैं। तो आप देखेंगे कि किस तरीके से वो जो चार ऑप्शन है, अगर जो व्यक्ति बैठा हुआ है, अगर वो थोड़ा सा नॉलेज वाला है, स्तरीय है, उसने ढेर सारी चीजें सुन रखी हैं, उसका ऑब्जर्वेशन अच्छा है, उसका एक्सपोजर अच्छा है, उसका नॉलेज अच्छा है, उसने चीजें भी पढ़ रखी हैं, तो एलिमिनेट करता है वो। क्योंकि अब क्या होता है कि समय की कोई सीमा नहीं रह जाती है, तो वो एलिमिनेट करता है और बाकायदे बोल बोल करके वो बताता है कि नहीं नहीं ये नहीं हो सकता, फिर ये क्यों नहीं हो सकता, अच्छा ये हो सकता है लेकिन ये भी नहीं हो सकता, अच्छा अच्छा ये मैंने वहां सुना था, उसने ऐसा कुछ कह, कह रहा था वो, अच्छा नहीं ऐसा नहीं कह रहा था लेकिन उसका मतलब तो कुछ इस तरीके से था। तो ये जो सोच रहा है वो एलिमिनेट करने के लिए जो इतने सारे तथ्य आपके सामने रख रहा है, इनफैक्ट वो क्या है, वो किस आधार पर रख रहा है, हवा में तो नहीं रख रहा है। आप ध्यान दीजिए, कौन बनेगा करोड़पति देखिए, इसी लिहाज से देखिए, भले ही आपको पसंद ना आता हो, लेकिन आप उसे मान लीजिए कि एक कोचिंग इंस्टीट्यूट के द्वारा प्रोवाइड किया गया वो एक लेक्चर है, एक प्रैक्टिकल लेक्चर है, प्रैक्टिकल करा रहे हैं कि आप देखिए कि कैसे आप एलिमिनेट करेंगे। देखिए, समझने की कोशिश कीजिए, आपको उसमें बहुत सारे सूत्र मिल जाएंगे। लेकिन जो सबसे बड़ा सूत्र है, जिस संदर्भ में मैं कौन बनेगा करोड़पति का उल्लेख कर रहा हूं, वो ये है कि कहां कहां से पढ़ी हुई, सुनी हुई, देखी हुई बातें वहां आपकी मदद करती हैं। और यही लेक्चर की खूबसूरती होती है, यदि किसी विषय पर आप सुन रहे हैं तो, कि उसमें कितनी सारी बातें लाई गई हैं। और मुझे लगता है कि शायद कोचिंग संस्थानों में जो हम सब टीचर इस रूप में काम कर रहे हैं, यही हमारा मूल दायित्व भी है।